क्रिकेट बीश्व कप प्रत्योगिता में अफगानिस्तान के खिलाब शमी के हैट्रिक पर जहां सारा देश पूरा जस्न मना रहा था वहीं शमी की पतनी हसी जहां कौन की काम्याबी रास नहीं आई और उनके वाटसअप ग्रूप पर किसी प्रिशन सक के द्वारा शमी के फोटो डालने पर हसी जहां भड़क गई और उन्होंने अब शब्द लिखते हुए कमेंट किया कि मेरे ग्रूप पर इस लफ़ंगे के फोटो ना डालें फिर उनके इस विहवार को लेकर सोशल मीडिया पर तरह तरह की प्रतिक्रियाएं शुरू हो गई आपको बता दे कि शनिवार को इंग्लेंड में जब अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम बल्लेबाजी कर रही थी तो अंतिम ओबर में अमरोहा के तेज गेदबाज मुहमद शमी ने लगतार तीन बल्लेबाजों को पवेलियन भेज कर हैट्रिक बनाई थी मैच भारत की जोली में आ गया था इस पर पूरे देश के साथी अमरोहा में भी जमकर जश्न मनाया गया जोश्य भरे हुए शमी के समर्थकों ने शोशल मीडिया पर भी शमी के फोटो को शेयर करके अपनी खुशी के जाहिर किया एक समर्थक ने तो मुहमेश शमी की पतनी हशी जहां के वाटसब ग्रूप पर भी शमी के फोटो डाल दिये ये फोटो देखकर हशी जहां के तेवर और भी तल्क हो गए और उन्होंने फोटो भेजने वाले शक्स के नाम का उल्ले करते हुए लिख दिया कि इस लफंगे क पतनी ही फोटो मेरे ग्रूप में ना डालें हशी जहां के एक समर्थक ने फोटो फेजने वाले शक्स को ब्लोग करने के भी सलाह दि अग्येश्तिजां के कमेंट को ले कर टरह तरह की चरजाएं शुरू हो गई है और मामला तूल पकरता जा रहा है जबकि अधिकांश लोगों का यही काना है कि ब्यक्तिगत लड़ाई अपनी जगह होती है लेकिन शमी की गेदवाजी से जब देश को जीत मिली तो उनके खिलाफ इस तरह के कमेंट नहीं किये जाने चाहिए उलेखनिया है कि लगभग डेड़ साल से क्रिकेटर मुहमद शमी और उनकी पत्निया से जहां के बीच बीवाज चल रहा है हसी ने शमी और उनके परिजनों के खिलाफ कोलकाता में दहेज का मुकदमा भी दर्ज कराया है मुहमद शमी के लिए अपशब्द प्रयोग किये जाने पर हसी जहां ने कहा कि जब श बेटी के साथ निकाल दिया गया हसी जहां ने आगे कहा कि शमी की काम्याबी से हमें जलन तो नहीं होती है लेकिन जिस तरह किसी लफंगे का कोई चरित्र नहीं होता उसी तरह शमी का भी कोई चरित्र नहीं है उसके सबूत भी हमारे पास है इसलिए मैंने उन्हें लफंग रही हैं अब देखना यही होगा कि हशी जहां के इस जवाब का मौमद शमी क्या जवाब देते हैं तर डेली न्यूज रूम से बिनितराय की रिपोर्ट